वेल्कम दोस्तों स्वागत आपका अमारे पिलाफी फूड यूट्यूब चैनल पे आज हम बनाने वाले हैं आलू के प्राथे बिल्कुल सिंपल सी रेसीपी रहेगी तो चलिए आये बनाते हैं और वीडियो को शुरू करने से पहले एक चोटा सा काम यदि आप वीडियो पे चैनल लेने हैं उसके बाद एक अंडी के अंदर गरम पानी करना है और आलू को हमने बैसिकलिए करना है देखे दोस्तों आलू मारे चुरू होगी है तो यह देखे बाद इनमें आ चुका रहा है ऐजयर से इसी तरीके से इनको पांच-सात मिनट के लिए अनको और पकाना है पांच-सात मिनट लगेंगे अच्के सिनको बॉयल के लेना है बिल्कुल सॉफ्ट कर ला है तो और थी दोसे सेक्षार न गालु में तो यह देखिए बिलकुल लौई बिलकुल जो तो इनकी यह शुर रखकु हैं मीडियम साइज करेंजे तो करेंगे टोड़ी सी कसूरी करें यह पंद्ध कंदन सभाट सावट दनियो थोड़ा साव करके ड़ना नहीं यह देखेगा और किछुश कर्सके डवट भी सिखाने यह सकते वीडियो और एक चोटा चमज पनी Si's में नमक डाल एक नमक आप अपने टेस्ट के अक्रोडिंग कम ज्ञादा भी कर सकते हो इसलिए इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है वा देखे मैं मिक्स कर रहा हूं उनको अच्छे से मिक्स कर लेना है बिलकुल बड़ी है तरिक्के से तो अभी क्या करना है कि हम इसकी वाइंडिंग त्यार कर लेते हैं तो आधा कप मैंने बेसन का यूज किया है पांचे च्छे पराठे बनाएंगे तो आधा कप बेसन का यूज किया है और बाकि हमने आटा लेना है इसको अच्छे मिक्सके बाद इसको गूनना है पानी की मज़त से तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से बढ़ी ऊच्छे इसको गून लेना है तो यह देखे आटा मारा बिल्कुल रेडी हो चुका है और यह देखे इस ट्रेस तक बुनना है उसके बाद देखे इसको बेलना शुरू करते हैं बेसिकली हमने दो लोई को बिलना है मतलब दो रोटी को ऐसे बेलना है और उनके अंदर स्टफिंग करनी है देखे एक रोटी दो जाए को बेलना है उसके बाद उसको स्टफिंग अच्छे से बाद देना है आप मतलब बीच में स्टफिंग जैसे स्मोसे में करते हैं वैसे भी कर सकते हो ने वैसा करोगे तो क्या आता है कह वरी पराठा फट जाता है तो इस तरीके से आप 2 रोटी यह लेना उसके कि जोना ही को सबले के यह उसके बाद है बिक हमारी है प्लते वह उसकते हैं और कि चुट्सां और कि पका करना, और धाय we कि आंगे को भी पएका यह प्याद्ट है कि पान जोड़ने हो और सच्वी कर listen, और गोना में आदे के उफ श्रापने हनutt कुंकि प्राथे में अच्छा होगा तो उतना अच्छा होगा तो इसकी प्राथे में अगर अच्छा होगा तो तो चलिए गी लगाने के बाद इसको पलट देना है दुबारा से उसी साइड को तो देखिए एक साइड बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक चुकी है तो दूसरी साइड को भी हम पका लेते हैं गी लगाने के बाद इसको थोड़ा सा पलट देना है ताकि इसका फ्लेवर बह बाकी के प्राठे भी हम ऐसे ही रेड़ी कर लेते हैं तो चलिए दोस्तों देखिए प्राठा कितना बढ़िया इवे बन चुका इसको आप दही और अचार के साथ सार्व कर सकते हो नास्तिक अंदर बहुत बढ़िया लगते हैं वीडियो को लाइक कीजिए गा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एसी दमाके दा रेसीपी यहीं और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन को जरूर दबादेगा थैक्टू सो मच